फ्रेंड्स, बच्चे तो बच्चे होते हैं, कभी भी क्रेविंग होती है इन लोगों को। आज तो मेरी बेटी ने हद ही कर दी, उसको केक खाना था, बाप रे, और वो मुंह फुला के बैठ गई, मुझे केक खाना ही है। तो फिर मैंने कहा ठीक है, मुझे 10 मिनट दे दो, 10 मिनट में केक तो नहीं बना पाऊंगी, बट केक जैसा कुछ मैं आपको बना के खिला दूंगी। तो फटाफट मैंने एक बोल निकाल दिया और उसमें डाल दिया मैंने मिल्क, ये रूम टेम्परेचर पे है मिल्क, और साथ में मैंने लिया है सनफ्लावर ऑयल, कोई भी फ्लेवरलेस ऑयल ले लीजिएगा। साथ में हमें लेना है यहाँ पे कर्ड, ठीक है, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। साथ में मैंने लिया है वनीला इसेंस या वनीला एक्सट्रैक्ट, कोई भी अच्छी ब्रांड का। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, ठीक है, मिक्स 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 अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ओके, ये देखिए इस तरीके से मिक्स होने के बाद इसी के ऊपर एक मैंने छन्नी रख दी, उसमें मैंने डाल दिया है होल व्हीट फ्लावर। ओके, गेहूं का आटा मैंने डाल दिया, साथ में मैंने डाल दिया पाउडर शुगर, आप चाहो तो गुड़ का यूज कर सकते हो। साथ में मैंने डाल दिया है milk powder. Okay, then cocoa powder भी डाल दिया क्योंकि चॉकलेट ज्यादा अच्छा पसंद करते हैं। साथ में मैंने baking powder and baking soda भी डाल दिया और, अ, पिंच ऑफ सॉल्ट डालना भूल गई, बट कोई बात नहीं, आप चाहो तो डाल सकते हो। और अच्छे से मिक्स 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 करके अच्छे से छान लिया, जो भी गुठलियां है उसको मैंने अच्छे से निकाल दिया। अब मैंने इसे रफली मिक्स कर दिया फ्रेंड्स, है ना। कट एंड फोल्ड करो, कोई ये नहीं है कि यहाँ पे ओके। देन मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा मिल्क डाल दिया ताकि बैटर की कंसिस्टेंसी जो है ना वो थोड़ी लूज हो। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा अगेन मिल्क डाल के मैंने बैटर को रिबन कंसिस्टेंसी आते तक अच्छे से मिक्स कर लिया। ओके, इस तरीके से मिक्स करने के बाद फाइनली मैंने डाल दिया इसमें सिंथेटिक विनेगर, जो कि इतने लाइट और फ्लफी बन जाते हैं हमारे ये जो भी है। आप कमेंट में बताना कि आप इसे क्या कहोगे। ओके, तो ये बैटर बन गया और फटाफट मैंने पाइपिंग बैग ले ली और ये सारा बैटर मैंने इसे ट्रांसफर कर दिया। सो, इस तरीके से बाद में ट्रांसफर करने के बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है अप्पम का पैन। ओके, जो इजीली अवेलेबल होता है या काफी घरों में रहता ही है क्योंकि हम, आ, अप्पम बनाते ही हैं, है ना, ब्रेकफास्ट में। तो फटाफट इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया। आप चाहो तो बटर से ग्रीस कर लो या फिर घी से ग्रीस कर लो, चलेगा। ओके, अच्छे से ग्रीस कर लिया और इसमें मैंने पहले थोड़ा सा बैटर डाल दिया। वन फोर्थ फिल किया है है ना? अच्छे से पूरा नहीं करना है। वन फोर्थ ही फिल कर देना है यहाँ पे। ये देखिए किस तरीके से मैं कर रही हूँ। ओके, यहाँ पे वन फोर्थ फिल करने के बाद यहाँ पे मेरे पास थी चॉकलेट्स। तो आप डेयरी मिल्क ले लो या कंपाउंड चॉकलेट है वो ले लो, चलेगा। तो यहाँ पे सेंटर में मैंने इस तरीके से चॉकलेट्स को डाल दिया और इसके ऊपर फिर से हमने बैटर पोर कर देना है। बाद में पूरा फुल कर दीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से मैंने बाकी बैटर जो है ऊपर में फुल कर दिया। अब बारी आती है इसे कुक करने की, है ना। तो अच्छे से आपको चॉकलेट पूरी कवर कर देनी है, अदरवाइज लीक हो जाता है, है ना, कुकिंग के टाइम में। और इसे अभी मैंने लो फ्लेम पे छह से आठ मिनट तक अच्छे से कुक होने दिया। तो लिड कवर करके ऐसे ही छोड़ दिया मैंने लो फ्लेम पे। और देखिए इतने मजेदार और एकदम फ्लफी। और जैसे ये बने ना फ्रेंड्स, इसको मैंने थोड़ा ठंडा होने दिया, पहले चेक कर लिया कि ये अच्छे से कुक हुए या नहीं। तो टूथपिक क्लीन आ गई तो ये रेडी हो गए। और उसके बाद थोड़ा ठंडा होने दिया और ये देखिए कितने बढ़िया, इतने लाइट फ्लफी सॉफ्ट हमारे ये रेडी हो गए। ओके, और इसके ऊपर फिर मेरे पास गनाश था जो रहता है मेरे पास, या फिर आप नटेला यूज कर लो। इस तरीके से चोको चिप्स के साथ मैंने गार्निश किया। और जब मेरी बेटी ने इसे खाया तो वाह, मेरी तारीफ के फूल बरसाने लगी। और साथ साथ याना के डैडी भी, इनको इतने पसंद आए ये। सो मैंने इसे नाम दिया है चॉकलेट केक बॉम्ब। ठीक है, मैंने तो नाम इसका डिसाइड कर लिया चॉकलेट केक बॉम्ब। आप इसे क्या कहना चाहते हो और आप जरूर ट्राई करना। किड्स ही नहीं बड़े लोगों को भी ये बहुत पसंद आएगा। और इतने सॉफ्ट होते हैं, ये देखिए सेंटर में कैसी चॉकलेट दिख रही है। मैंने थोड़ा कम डाला है तो आप थोड़ा ज्यादा भी डाल सकते हो। और इस तरीके से बना लिया।